मेरे प्यारे देश्वासियों, हमारे देश में समय के सार, स्थिती, परिश्थित्यों के अनुसार अनेक परंपराय विक्सित होती हैं। यही परंपराय हमारी संस्कृति का सामर्थ बढ़ाती हैं और उसे नित्य नूतन प्राण शक्ति भी देती हैं। कुछ मैने पहले ऐसी ही एक परंपरा शुरू हुई काशी में। काशी तमिल्क संगमम के दोरान काशी और तमिल्क छेतर के बीच सद्यों से चले आ रहे एत्यासिक और सांस्कृतिक समंदों को सेलिबरेट किया गया। एक भारत, स्रेष्ट भारत की भावना हमारे देश को मजबूती देती है। हम जब एक दूसरे के बारे में जानते हैं, सिखते हैं, तो एक्ता की ये भावना और प्रगाड होती है। यूनिटी की इसी स्पिरिट के साथ अगले महिने गुजरात के विविन हिस्सों में सवराष्ट तमिल संगमम होने जा रहा है। सवराष्ट तमिल संगमम 17 से 30 अपरिल तक चलेगा। मन की बात के कुछ रोता, जरूर सोच रहे होंगे कि गुजरात के सवराष्ट का तमिल नाडू से क्या समद्ध है। दरसल सदियों पहले सवराष्ट के अनेकों लोग तमिल नाडू के अलग-अलग हिस्सों में बस गए थे। ये लोग आज भी सवराष्ट्री तमिल के नाम से जाने जाते हैं। उनके खानपान, रहनसन, सामाजी के समस्कारों में आज भी कुछ-कुछ सवराष्ट्र की जलग मिल जाती हैं। मुझे इस आयोजन को लेकर तमिल नावडु से बहुत से लोगों ने सरहाना भरे पत्र लिखे हैं। मदरई में रहने वाले जये चंदरन जीन ने बड़ी ही भावुक बात लिखी है। उन्होंने कहा है कि हजार साल के बाद पहली बार किसी ने सवराष्ट्र तमिल के इन रि जये चंदरन जी की बाते हजारों तमिल भाई बहनों की अभीवक्ति है।